नमस्कार गूड इवनिंग स्वागत है आपका स्वर में टाइम सुमें मैं हूंकुर शुक्र और चलिए नसर डालते हैं 36 गड़ प्रदेश की कुछ एहम खबरों पर पीएम आवास पर सदन में हुआ बवाल बीजेपी का वॉक आउट चौबे ने कहा इन्हें बताते मैं खुद कन्फ्यूज हो गया विपक्षी बोले गुमराह कर रहे मंत्री पूर मुख मंत्री के सचिव अमन सिंग की अग्रीम जमानत पर फैसला सुरक्षित आयसे अधिक संपत्ती की केस में फसे हैं पती पत्नी हाई कोड का फैसला आते तक नहीं हो सकती गिरफतार बलरामपूर में हास्सा चार साल के बच्चे की मौत खेलने के बाद सड़क पार कर रहा था तभी तेज रफतार कार ने मारी टक कर 36 गड़ में कोरोना से महिला की मौत तस दिनों से चल रहा था इलाज बेटा भी संक्रमिट 36 गड़ के 13 जिलो में यलो और एक में औरे जलर्ट आज भी अंदर के साथ बारिश की चेतावनी बे मौसम बरसाज से फस्लों को नुकसान कांकेर में अकसलियों का उतपाद नौ गाड़ियों को जलाने के साथ ग्रामिडों को बंधग भी बनाया पुलिस को सूचना दिये बगएर चल रहा था सड़क निर्मान का काम कवासी लखमा संग बिलासपूर पहुंचे सीम उसलापूर में की विशेश पूजा अर्चना आदे घंटे के निजी प्रवास के बाद रायपूर लोटे भुपेश बगे जोगी कॉंग्रेस ने गठ जोड को नुकसान दें माना अलग की राह पिछली बार साथ सीटे जीतने वाला पसपा जोगी कॉंग्रेस गठ बंधन इस बार नहीं होगा साथ इस बार सत्रा सौ करोड का होगा रायपूर निगम का बजट तात्या पारा चौक के लिए 30 करोड 500 डॉक्स शेल्टर हर जोन में अम्बुलेंस बुजुर्गों के लिए आसरा भिलाई में हर अभी बार लोग तालाबों की कर रहे सफाई निगम ने चलाया अभियान सभी तालाब होंगे साफ देश-प्रदेश की खबरों में अपडेट रहने के लिए आप जुड़े रहे सुरमय टाइम्स के साथ और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें